गुरु रविदास के 640 में जनमदिवस के उपलक्ष में उन्ना की हरोली विधानसवा के कांगड के डेरा बाबा गरीब दास्तन में संत समेलन का आयोजन किया गया इस समेलन में डेरे के बाबा राकेश की अगवाई में हिमाचल और पंजाब के कैसंत महापुर्षों ने गुरु रविदास महारास की महिमा का गुनकान करते हुए अम्रित बानी की वर्षा की संतों ने इस दोरान गुरु रविदास महाराज की शिक्षा को जीवन में अपनाकर धरम को सद कर्मों की राह पर चलने का अवाहन किया संतों के मधूर मुखर्विन से प्रभु बानी और अमरित बानी की भाषा का अनंद ऐसा था कि सम्मेलन में हजारों की संख्या में शोर्तागन और डेरे के अनुएई मंत्र मुगद होकर जूमने को मजबूर हो थे यही नहीं संतो द्वारा मधुर प्रभु बानी और अमरित बानी की वर्षा कुछ ऐसी बर्षी की सारा पंडाल गुरु रविदास के जैकारों और तालियों की गड़गड़ाट के साथ नहा उठा, श्रोतागन और डेरे के अनुयाई मंत्र मुग्ध होकर गेंटों जूमते रहे हैं संचन महाँ पुष सब्तो मेले हैं सब्तो पहला मैं आज होई संगता कोटी-कोटी तानबद करता हैं यह नहीं आज सब्ते कमाल सब्तों श्री गुरु रविदास जी महाराय दे से सोच्यारी में जनम दिहारे दे हादरियां लगायां लक लक बदाई आए होई संक महाँ पुर्चनों कोटी-कोटी नमन सद्कुर्बानी का विच लिख दे ऐसा चाहू राज में जहां मिले सवी कोवंग उच नीच संबसे रविदास रहे परसा इकोमार्थी के सब पांडे सब को एक ही सर जनहारा रविदास सद्गुर्व है जो हो बेजाम से नियारा का में चिम्द्पलों कोई की से दानाम लेकर शूठीजंद कंद्पलों का क्वे नहीं जहां हूं सद्गुरान दिवानी दशावर श्री गुरु आद प्रकाश रत्राकर सागर दिगुवाई विछ ए समागप जड़ा की दविछ बराजमान हान सरकारा अरि सोहीरा शाड के नित्द कर्यान की आज तेनली दोजिक जाएंगे सत्पागे रविराज क्या खेंदे माराज अपनी बानी देवीचे किता ना पड़िये बेले सारे बोलो गुरुजी तेरे दर्शन नो अक्या तरस गया गुरुजी तेरे दर्शन नो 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 गुरुजी तेरे दर्शन दो अक्या तरस गया गुरुजी तेरे दर्शन दो अक्या तरस गया जिसके बाद डेरे के पूरव संत महापुर्शों की समाधियों पर संत बाबा राकेश द्वारा श्रदा सुमन अर्पित किये गे और बाबा गरीबदास जी की स्तूति की गई इस दोरान हजारों की संख्या में डेरे के अनुयाई मौजूद रहे और पूरा महाल भक्ति में हो गया ढोल नगाडों की थाप पर भक्त गण जूमते नजर आए और संत बाबा राकेश के प्रती विविन विविन प्रतीकों के जरी अपनी आसना का पड़ेशन करते नजर आए रुर्ण रूद रूरा मौन सिछर्ड रूद घनुयाई महना मौना पर चुद संत ले अज़ो रख दो प्राना मास के देख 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 से गुद्दीनों मेरी चरी होई गुद्दीनों चड़ाई रखी सोरिया अज़ो रख दो प्राना मास के देख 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 से बतान बॉक ज़ना मुझे लगी तो मिझे निया की जनाा लो लखें दूंद जयाल ला थीर विराँ हो पुम्हतं बभेद नहीं है कि दिदार भी खाते तो लाओं तो देखिते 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 द वही संत समेलन में शरधालू गर्ण ने कई सोभा यात्रा भी निकाली इस सोभा यात्रा में भी आस्ता और भक्ति का आलम ऐसा था कि गुरु रविदास महाराज की भक्ति में इदुनों पर शरधालू नास्ते गाते नजराए संत बाबा राकेश ने इन सरधालों की होसला अ विनन दिन किया। गिनिन किया। कर दो कर दो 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 खुटे सो खुटे अजया है बुर्ण आदीजिय थाउ मुष्रेवाइभड़ दोट मैं आजएभड़ आजए मुझा। इस संत समेलन में आये संतों का भी संत बाबा राकेश ने विशेश अविनंदन और स्वागत करते हुए उन्हें रत में बिठाकर आयोजन सल और डेरे तक पहुंचाये यही नहीं संत बाबा राकेश ने इन सभी संतों को हार्व भगवा परतीक पहना कर उनका विशेश अविनंदन किया कारिकरम के अंत में गुरु रविदास महारास की आर्टी की गई जबकि संत बाबा राकेश ने भी संमेलन में गुरु रविदास महारास की अम्रित पानी का प्रवचिन कर सरधालों को निहाल कर दिया सत्कुर्दी बाणी एक एस ने जिंदिया के एपरानी साथ संगत मिल रहो मादों जेदा मदु मखिया शेयदे नाड़ा कठी होकर रहनी है एद दुनिया दे लोग को इस तरह मारा दे बाणी नाड़ चुड़के रहो टांकि इनसान उस मारे नाड़ प्रेम करें बानी नाड़ प्यार करें एक जुटता होगे मारे दी बाणी बारवा रही दस्दी है साथ संगत मिल रहो मादो जैसे मत मखिया नीचों उच करे मेरा गोविन काहों से नड़े वहीं इस कारिक्रम में संक्तों को संत रविदास महराज से जुड़ी के कहानियों पर भी प्रकाश डाला गया और कवाली के जरीए महापुल्षों ने संक्तों को ध्यान करवाया जीमत ने मुझारे खर्क नाम देना तुखे सगले पसारे नाम ते रदीवा नाम ते रवाती नाम ते रवाती नाम तेरो तेले तुखे सगले पसारे जीमत ने गद्रक नाम ते रवाती नाम ते रवाती नाम ते रवाती अबीर मेरे दीकी एन शानी जुर्वा जले जले हरी सकत बेटी हुक्म है कि बैजो तु तो आदा बोगो तन्यावाद आज तो आद हाज ही लगी वह पाइब दीकी सारी अमनों